हेलो गाइस वेलकम टू आवर यूटूब चैनल और इस स्टेटियो में हम लोग बनाएंगे एक्स्टेंशन कॉर्ड का बहुत सारा जौरत आपको पढ़ता होगा कभी मोबाइल लगाना है कभी कुछ ड्रिल का काम करना है तो उस समय आपको एक्स्टेंशन कॉर्ड का बहुत सारा डिस्टेंस है और जब भी मुझे मोबाइल चार्ज करना पड़ता ंटो मुझे बहुत दूर जाना पड़ता है और कभी कभी डिशार्ज ouleब आता है मैं कुछ काम कर रहा हूं लैसा कुछ तो बहुत यादा प्रॉल्म होता है तो इसलिए मैं एक एक्स्टेंशन कॉ रहा हूं जिसे कि मैं बेड़ पर ही रख सकूं और काम कर सकूं और यहां पर मैं बहुत ही compact छोटा सा extension cord बना रहा हूं बहुत छोटा सा रहेगा बेड़ पर रखने के लिए और एक बरा सा भी मैंने बनाया था जो कि मेरे में चैनल पर है सेल प्रिपेर गुरुजी उसमें मैंने five socket का बनाया था उसमें switch भी था और उसमें आप देख सकते हैं अगर उस तरह का आपको चाहिए बहुत साला लगाना अट टाइम तो वह भी मैंने बनाया था आप वह मेरे में में चैनल पर जाके देख सकते हैं मैं नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा आप वह भी वीडियो देख सकते हैं अगर आपको बड़ा सा बनाना हो तो यहां पर मुझे क्या क्या चाहिए था तो एक प्लग मैंने ले लिया है और इसमें मैंने वायर अटाइज कर हो गया बहुत ही आराम से यह कंप्लीट हो गया एक साइड का टेंशन दूसरे साइड के लिए यहां पर मैंने यह बोर्ड ले लिया है मैंने ठीक है यह बोर्ड है यह अच्छा कंपणी का अप लिजेगा कोई भी अच्छे क्वालिटी का स्ट्रॉग होना चाहिए होता है क यह कभी कभी कि यह गिर जाता है तो टूट जाता है तो अच्छा अप लिजेगा इस तरह का बॉर्ड बहुत ही सिंपल है यह बोर्ड आपको कहीं भी मिल जाएगा 15 रुपिस 20 रुपिस का यह मिल जाता है बहुत अच्छा है स्ट्रॉंग बॉर्ड है और जो सॉकेट जो काल सॉकेट होता है आपको ले लेना है और मैंने अच्छे ब्राइंड का लिया है जो बेस्ट ब्राइंड हो आपको लगे मार्कट में यहाँ पे का कॉस्ट है ठाटी फोर रुपिस और मुझे ए 30 रुपिस में मिल तो इस तरह का सबसे बेस्ट ब्राइंड का आप ले यहां पर देखें स्लॉट बना हुआ है इसको आप कर सकते हैं अगर आपको यहां पर स्विच लगाना होता तो इसे कट करने की जौत नहीं होती है पर वही आपको अगर यहां पर यह सॉकेट लगाना है तो थोड़ा से चौड़ा होता है इसके अंदर नहीं आएगा तो इसक होती आराम से यह आ गया इस तरह से और यहां पर दो इसकू दिया है यह हम लोग लगा देंगे और इस चैनल को सब्सक्राइब क्योंकि अगर आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो कॉंफिन्स बढ़ता है साथ में लाइक कर दीजेगा तो नहीं नहीं वीडियो बनाने का मन करता है आपके लिए चैनल सब्सक्राइब कर लिए अपने दोस्तों में सेर कीजिए वीडियो को और लाइक जरू कीजिएग सेंटर में आ जाएगा यहां पर यह वायर इसके अंदर जाएगा ठीक है इस तरह से अंदर इसे जाना है और यहां पर फिट होगा तो यहां पर एक छोटा सामलोग होल कर लेंगे आप नाइप के हेल्प से इस तरह से कर सकते हैं यह यह यहां पर सेंटर में आपको होल कर ल है जितना बड़ा में आपका यह जो वायर है अंदर चला जाए ज्यादा बड़ा नहीं करना है यह इसके अंदर चला जाएगा यह पार्फेक्ट है ठीक है यह इसके अंदर आ गया कि उसके बाद यहां पर इस वायर को हम लोग को strip कर लेना है जितना required है उतना हम लोग को wire को strip कर लेना है ले तुने यह동 हो गया और बेश्ट क्वालिटी का आपको wire य्स 크 करना है ताकि यह long lasting रहा है बहुत दिन तक चलता रहिए और इससे हम लोग यहां पे लगा लेंगे और यहां पे red हमारा live था तो यहां पे देखिए red हमारा इस side लगेगा, यहां पे देखिए यहां पे देखिए live है और यह neutral है और अर्थ का कोई जरूत नहीं है क्योंकि यहां पे दो ही wire है हमारे पास, तो live हम लोग इसमें red color attach कर देंगे और neutral यहां attach कर देंगे, आप इधर का उधर भी करेंगे तो कोई problem नहीं है, बट आपने जहां पे live और neutral attach किया है, यहां पे देखिए यह live यहां पे red हमने किया था और neutral में black किया तो तो exactly यहीं चीज़, हम लोग यहां भी follow करेंगे, live और neutral वाला बहुत ही carefully हमें इसे attach करना है यह neutral attach हो गया, must है और यहां पे live यह live हम लोग attach कर देंगे live और neutral, दोना attach हो गया, must हो गया strongly आपको कर देना है, यह बहर नहीं है strong connection हो जाने चाहिए उसके बाद यह board हम लोग यहां पे secure कर देंगे, यहां पे यह आ जाएगा अराम से इस तरह से board बट इस तरह से अगर हम लोग लगा देंगे यहां पे screw, तो एक चीज़ हो सकता है कि कभी किसी ने यह wire को खीचा यह गलती से खीचा गया तो यह बाहर आ सकता है यह इस तरह से बाहर आ सकता है तो हम लोग क्या करेंगे यहां पे, यह देखेँ इस तरह से मैं कर रहा हूँ यहां पे एक mark बन जाएगा, यहां पे मैं एक mark लगा दे रहाwn ठीक है यहां पर मैं एक mark लगा दे रहा हूं और यहां पर हम लोग क्या करेंगे यह देखिए मार्क बना हुआ यहां पर हम लोग एक है तो कोई बात नहीं आपके घर में 3 होगा ही तो यह थ्रेड मैंने यहां पे लगा दिया है और इसे बिटर काम करता है और यहां पर मैंने से लगा दिया है ठीक है ओर इसका फायदा यह होगा यह थेड़ लगाने से कि इसे आप कितना भी खीचेंगे अगर बाइब मिश्टेक इस तरह से कभी खीचाता भी है यह वायर तो यह बाहर नहीं आएगा तो यह टाइट हो गया है और इसी के साथ यह सिंपल सा बहुत ही प्यारा सा एक्स्टेंशन बोर्ड हमारा रेडी हो गया है और इससे आप कुछ भी कर सकते हैं लैप टॉप मॉबाइल कुछ भी अपना चार्ज कर सकते हैं कहीं भी अगर वाल पे दूर है आपका सौकेट तो वहां से आपका इसका यूज कर सकते हैं तो यहां पर एक बहुत ही यूसफुल प्रोड़क्ट हमारे बन गया है और हम इससे अपने मोबाइल को लैप टॉप को चार्ज कर सकते हैं तो इस तरह का सिंपल एक्स्टेंशन बोर्ड विदीन फिप्टी सिक्टी डूपीज आप अपने लिए बना सकते हैं बहुत ही आराम से और नेक्स्ट टाइम मैं उमीद करता हूं कि अगर इस तरह का एक्स्टेंशन बोर्ड आपको रिक्वाइड होगा तो आप खुद से इसे बहुत ही इसली बना सकते हैं और यह बहुत ही स्ट्रॉंग होता है बहुत ही चलता है सरे इसमें जो जो प्रोड़क्त है वह हमने खुद इसमेंशेंबल किया है एक अच्छे कॉ्यालेटी का सौकत एक अच्छे कॉलmealटी कब रोट एक चालीटी का वाइर हमने खुद इसमें चूज किया है तो यह बहुत ही लांग लास्टीं आपको अच्छा लागा का सबसे पहले देख सके एंडर टास थैंक यू थैंक यू फर वाचिंग और यहां पर एक चीज़ में आपको और बताना बूल गया कि अगर मुझे यहां पर इस तरह समें ऐड कर सकता हो यहां भी एक चार्जर लग जाएगा एक यहां भी लग जाएगा एक यहां भी लग जाएगा तो इस तरह का अटाच्मेंट आप three pin को लगा कर सकते हैं तो यही था इस वूडियो में